नमस्कार साथियों, मेरा नाम चंचल मलिक है और मेरे यूट्यूब चैनल का नाम वर्ल्ड प्रॉपर्टीज़। हम आपके लिए अपडेट्स लेके आते हैं YAMUNA AUTHORITY के सेक्टरों का, जिसमें रेगुलर अपने वीडियो के माध्यम से हर तरह का डेवलपमेंट आप तक पहुंचाने की कोशिश करते हैं। साथियों, काफ़ी लंबे समय से हमारे पास काफ़ी कॉल्स आ रही थी कि लोगों की जो जानना चाह रहे थे कि जो सेक्टर 16 है, सेक्टर 17 है, YAMUNA AUTHORITY के रेजिडेंशियल सेक्टर हैं, वो कहाँ पे हैं, किस तरह के हैं, क्या उसके अंदर जो अभी अलॉटमेंट हुई थी वहाँ पे क्या प्लॉट लगे या नहीं लगे। तो आज सारी जानकारी देंगे आपको सेक्टर 16 के बारे में और सेक्टर 17 के बारे में कि कौन-कौन से सेक्टर होने वाले हैं, किस तरह का डेवलपमेंट यहाँ पे हो रहा है, क्या जो अभी पुरानी ड्रॉ अलॉटमेंट हुई थी उसके जो भी प्लॉट थे क्या वो मौके पे लगे या नहीं लगे। देखिए, अभी जो हम खड़े हैं ये 130 मीटर का एक रोड है जो आप सामने देख पा रहे होंगे। ये रोड तिरंगा चौक YAMUNA EXPRESSWAY के साथ से ही लगता हुआ आ रहा है, जो कि YAMUNA AUTHORITY के रेजिडेंशियल सेक्टरों को जोड़ता है अपने साथ 130 मीटर का रोड। अगर इसके साथ अगर हम बात करें लेफ्ट साइड, जहां वाटर टंकी देख पा रहे हैं, ये सेक्टर 18 है और सेवन डी पॉकेट है जो आप देख पा रहे हैं। वाटर टंकी, वाटर टंकी के साथ सेवन डी पॉकेट लगी हुई है सेक्टर 18 की। और आगे अगर हम बात करेंगे तो आपको देखने को मिलता सेक्टर 18 की सेवन ई पॉकेट आपको देखने को मिलती है और इसके साथ आपको 130 मीटर का वाइल्ड रोड देखने को मिलता है। अगर हम इसके राइट साइड की बात करें आगे की तरफ तो आपको किसान कोटे के 7% के प्लॉट जो है वो इसके साथ आपको लगे हुए देखने को मिलेंगे आने वाले समय में। जैसे ही हम आगे आते हैं तो आपको एक पुराना रोड मिलता है सिंचाई विभाग का। सिंचाई विभाग के बाद आपको देखने को मिलता है सेक्टर 17 का मेन एंट्री गेट जो आप सामने देख पा रहे हैं। सेक्टर 17 का मेन गेट है जिसपे लिखा हुआ है welcome to YAMUNA EXPRESSWAY INDUSTRIAL DEVELOPMENT AUTHORITY residential sector, sector 17 pocket A B C. तो देखिए ये पॉकेट्स इस रोड पे आपको देखने को मिलेगी, जो ये सीधा आपको रोड देखने को मिल रहा है। 130 मीटर का ये वाइल्ड रोड होने वाला है जो आप सामने देख पा रहे हैं।
तो साथियों, जैसा आप देख रहे हैं सामने सेक्टर 17 का मेन एंट्री द्वार यहाँ से आपका स्टार्ट होता है। दोनों साइड आपको ये रोड दी जा रही है। 130 मीटर की ये रोड होने वाली है, जिस रोड पे अब हम आगे जाएंगे और दिखाने की आपको कोशिश करेंगे कि किस तरह का काम चल रहा है सेक्टर 17 या सेक्टर 16 के अंदर, क्योंकि अभी इन दोनों सेक्टर का अलॉटमेंट हुआ था कुछ समय पहले ही ड्रॉ के माध्यम से। तो देखिए ये रोड है, कंप्लीट रोड बना हुआ है, जैसा आप सामने देख पा रहे हैं कंप्लीट रोड है। ग्रीनरी का विशेष ध्यान रखा गया है यहाँ पे, क्योंकि हम पहले भी आए थे, हमने आपको पहले भी अपडेट करवाया था अपनी वीडियो के माध्यम से कि किस तरह का डेवलपमेंट चल रहा है सेक्टर 16 एवं सेक्टर 17 के अंदर। देखिए रोड बना हुआ है, सेक्टर 17 तक आप जा सकते हैं। YAMUNA EXPRESSWAY से दूरी जो होने वाली है लगभग 8 से 9 किलोमीटर की दूरी रहेगी।
तिरंगा चौक के माध्यम से आप यहाँ तक आएँगे। तिरंगा चौक से जैसे जैसे आप आगे की तरफ चलेंगे तो आप यहाँ तक पहुँच पाएँगे, मगर कई जगह पे जो पैच है सड़क के वो आपस में जुड़े हुए नहीं है, जिसके कारण यहाँ तक पहुँचना थोड़ा आसान नहीं हो पाएगा। जैसा आप देख रहे हैं कि उल्टे हाथ की तरफ धनौरी विलेज पड़ता है और धनौरी विलेज का स्कूल, जो कि आपको बिल्कुल यहाँ आपको देखने को मिलता है। आगे की तरफ जैसे हम चलेंगे तो आपको दिखाएँगे कि जो सेक्टर 20 है उसको जो लिंक करता है अपने साथ 60 मीटर का रोड, तो यहाँ गोल चक्कर है, ये आपका एक गोल चक्कर है, चार रोड यहाँ जुड़ते हैं आपके। और राइट साइड में जैसा आप देख रहे हैं ये आपका 60 मीटर का रोड है जो सेक्टर 20 के पीछे से होते हुआ जा रहा है, जो अपने साथ लिंक करता है 100 मीटर के रोड को और साथ में आपका एन ब्लॉक की पॉकेट को और आगे सेक्टर 21 की 60 मीटर रोड जो YAMUNA EXPRESSWAY से उतर के आगे 3 किलोमीटर के लिए जा रही है। तो इस रोड से भी आप सीधा सेक्टर 20 में जा पाएँगे। अब आगे की तरफ चलेंगे और दिखाने की आपको कोशिश करेंगे कि किस तरह का अभी यहाँ डेवलपमेंट है, क्योंकि अभी हम रोड के माध्यम से अपने पॉकेट में पहुँचने की कोशिश कर रहे हैं जो सेक्टर 16 और सेक्टर 17 होने वाले हैं दोनों। साथियों, अब आगे की तरफ चलेंगे और दिखाएँगे आपको जो यहाँ पे पानी सप्लाई होगा पॉकेट्स और सेक्टरों के अंदर, वो इसी कनाल से होगा जो रिवर है यहाँ पे गंग नहर के नाम से आती है, यहाँ पे पानी आता है, गंग नहर का पानी आ रहा है जो इस रिवर में आता है। और यहाँ पे वाटर ट्रीटमेंट लगेगा सेक्टर 16 के कॉर्नर पे, तो वहीं से वाटर ट्रीटमेंट होके सारा जितनी भी हमारे सेक्टर है, सेक्टर 18, सेक्टर 20, जितनी भी पॉकेट है उनमें जो वाटर जाएगा वो यहीं से जाएगा। और देखिए जैसा सामने आप देख रहे हैं सेक्टर 16 है, काम चल रहा है, डेवलपमेंट हमें यहाँ होता हुआ दिख रहा है। प्राधिकरण की तरफ से कार्य में काफ़ी तेज़ी आई है, अपने सेक्टर 16 हो या और भी सेक्टर हो। तो ये सेक्टर 16 है राइट साइड में, जो बिल्कुल भट्टा और सक्का के साथ लगा हुआ है। तो भट्टा गांव और सक्का गांव आपको यहाँ देखने को मिलेंगे सेक्टर 16 के साथ। अब आगे की तरफ चलेंगे, सेक्टर 17 की तरफ चलते रहेंगे और सेक्टर 16 में भी अगर कोई कार्य हो रहा है तो वो भी दिखाने की कोशिश करेंगे। देखिए रोड का काम यहाँ पे चल रहा है, मगर कुछ जगह पे अभी भी किसान अपनी खेती कर रहा है सेक्टर 16 के अंदर, जैसा आप देख पा रहे हैं। अब जैसे हम आगे की तरफ चल रहे हैं तो हमें सेक्टर 17 का जो मेन एंट्री द्वार है वो देखने को मिलता है। सेक्टर 17 A B and C pocket है यहाँ से। अब यहाँ से दो रोड डिवाइड हो जाता है, 130 मीटर वाला सेक्टर 16 की तरफ चले जाता है और ये आपका 45 मीटर का रोड है जो आपका सेक्टर 17 की तरफ चले जाता है। तो अब हम सेक्टर 17 की तरफ चलेंगे और दिखाएँगे आपको किस तरह का कार्य यहाँ पे चल रहा है, क्योंकि सेक्टर 16 के अंदर तो ज़्यादा कोई काम ग्राउंड पे देखने को नहीं मिल रहा, मगर हाँ प्राधिकरण की तरफ से कुछ काम जरूर सेक्टर 16 में चल रहा है। अभी सेक्टर 17 की तरफ हम जा रहे हैं, सी ब्लॉक आपको देखने को मिलेगा। आगे जैसे हम जाते रहेंगे तो बिल्कुल जाके आपको दिखाएँगे कि किस तरह का कार्य हमें सेक्टर 17 में देखने को मिला।
तो साथियों, हम सेक्टर सत्रह की सी ब्लॉक पे पहुँच गए हैं। ये टी पॉइंट है। गाँव वाले यहाँ पे जो रास्ता यूज़ करते हैं वो रास्ता यहाँ पे सबसे पहले हमें देखने को मिलता है, क्योंकि इसके साथ जो विलेज लगा हुआ है वो धनौरी विलेज लगा हुआ है। धनौरी से आगे की तरफ आप चलेंगे, सामने आप जो देख रहे हैं ये सेक्टर सत्रह की सी ब्लॉक है, सी पॉकेट है, जिसमें अब हम अंदर जाएंगे। तो साथियों, सेक्टर सत्रह की पॉकेट सी ब्लॉक है और सी ब्लॉक के अंदर अब जैसे हम जा रहे हैं तो आपको अब दिखाएंगे। देखिए रोड जो है वो बारह मीटर के रोड है, प्लॉट लगे हुए हैं मौके पे, कुछ जगह पे प्लॉट्स के मार्केशन भी कर दिए गए हैं, कुछ रोड जो है अभी वो कनेक्टेड नहीं है। और जो 45 मीटर का रोड था वो भी आपको दिख रहा होगा कि वो आगे से जा रहा है। 45 मीटर का रोड बिल्कुल हमारे सामने है, वहाँ तक जाएंगे और दिखाने की कोशिश करेंगे कि कितना कार्य यहाँ पे ग्राउंड पर आज के समय पे प्राधिकरण की तरफ से सेक्टर सत्रह में चल रहा है। देखिए सामने जैसा आप देख पा रहे हैं, सामने बिल्कुल पार्क है। पार्क के पास जैसे हम देखते हैं तो रोड जो है वो यहाँ समाप्त हो जाता है, आगे जाने का कोई रास्ता नहीं है, कच्चा रास्ता है जिससे हम आगे जा भी सकते हैं, मगर वहाँ पे कोई प्लॉट आगे देखने को नहीं मिल रहा हमें। तो यहाँ से वापस आपको एक बार दिखाएंगे कि और कितना कार्य है सी ब्लॉक के अंदर जो है सेक्टर सत्रह की उसमें चल रहा है ग्राउंड पर। सेक्टर सत्रह के अंदर कई सारे प्लॉट जो है सी ब्लॉक में वो लग रहे हैं, मौके पे मार्केशन कर दी गई है। जैसा आप देख पा रहे हैं कि प्लॉट नंबर फाइव सेवन एट मौके पे लगा हुआ है और प्राधिकरण की तरफ से ग्राउंड पे भी काफ़ी कार्य जो है वो चल रहा है। सामने अगर आप देखेंगे तो काफ़ी कार्य सामने हमें वो चलता हुआ देखने को मिल रहा है। देखिए सेक्टर सत्रह की अगर हम बात करें सी ब्लॉक की, तो लगभग फिल्म सिटी से यहाँ तक की जो दूरी होने वाली है, जो कि वर्ल्ड क्लास फिल्म सिटी बनेगी सेक्टर इक्कीस में, वहाँ से इसकी दूरी आठ से नौ किलोमीटर होगी। वहीं एयरपोर्ट से दूरी लगभग अठारह से बीस किलोमीटर होगी आपकी। सेक्टर सत्रह सी की पॉकेट का डिस्टेंस जो होगा वो इतना होगा। YAMUNA EXPRESSWAY से लगभग आठ से नौ किलोमीटर का डिस्टेंस होगा। तो आठ से नौ किलोमीटर का डिस्टेंस पे ये सेक्टर की पॉकेट आपको देखने को मिलती है, सेक्टर सत्रह की सेवन सी पॉकेट।
तो साथियों, आपको पूरा रिव्यू करवाया कि सेक्टर 16 किस साइड है, साथ में सेक्टर 17 की कौन कौन सी पॉकेट है। तो हम पॉकेट्स पे आए, आपको रिव्यू करवाया कि सेक्टर 17 सी जो ब्लॉक है आपका, जिसमें आपको छोटे साइज के प्लॉट देखने को मिलते हैं, कितना काम यहाँ पे चल रहा है, रोड का काम, सीवर का काम, सब चीज़ दिखाने की कोशिश करी अपने वीडियो के माध्यम से। अगर आप देखेंगे तो देखिए यहाँ पे काफ़ी सीवर का काम यहाँ चल रहा है, रोड का काम भी यहाँ चल रहा है। ये सेक्टर 17 की सी ब्लॉक है, रेजिडेंशियल ब्लॉक है और यहाँ पे प्लॉट लगना चालू हो गए हैं। ग्राउंड पर अथॉरिटी की तरफ से काम काफ़ी तेज़ी से चल रहा है। अगर हम आपको विलेज की बात करें तो का, काफ़ी गांव भी यहाँ इसके साथ देखने को मिलते हैं, रोशनपुर, गडाना, ठसराना, इसके अलावा कई और भी गांव यहाँ पे आपको विलेज इस पॉकेट के साथ देखने को मिलेंगे, जहाँ पे किसान कोटे के सेवन परसेंट प्लॉट्स भी यहाँ पे दिए हुए हैं। और देखिए जो ये पॉकेट है सेक्टर 17 सी की, जल्दी उम्मीद है प्राधिकरण की तरफ से जल्दी ये ग्राउंड पे लग जाएगी। और अगर हम बात करें कि YAMUNA EXPRESSWAY से इस पॉकेट की दूरी कितनी होने वाली है, तो लगभग आप ये मान के चलिए YAMUNA EXPRESSWAY से यहाँ तक की जो दूरी है वो सात से नौ किलोमीटर की दूरी होने वाली है यहाँ पे। और फ़िल्म सिटी और इसके साथ अगर नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट की बात करें तो वहाँ से भी काफ़ी दूरी इस सेक्टर की पॉकेट की आपको देखने को मिलेगी। तो आज का जो रिव्यू था वो सेक्टर 16 और सेक्टर 17 के बारे में था कि किस तरह का यहाँ पे डेवलपमेंट चल रहा है, किस तरह के रोड यहाँ पे बन रहे हैं। तो आज हमने आपको पूरा ओवरव्यू दिया इन पॉकेट्स के बारे में। तो आज की जो वीडियो है इसको करेंगे ही समाप्त। जल्द मिलेंगे एक नई वीडियो लेके। अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक करेगा, शेयर करेगा, सब्सक्राइब करेगा। इसके अलावा कोई और भी जानकारी आप यमुना अथॉरिटी के सेक्टरों के बारे में लेना चाहते हैं, चाहे रेजिडेंशियल हो या इंडस्ट्रियल या किसी भी तरह की लैंड, तो आप हमारे दिए नंबर पे हमें कॉल या मैसेज करके भी जानकारी ले सकते हैं। तो वीडियो को करेंगे ही समाप्त। जल्द मिलेंगे एक नई वीडियो लेके। नमस्कार साथियों।